BJP के खिलाफ देश भर में विपक्षी दलों को एकजुट करने के लिए निकले नीतीश कुमार के कुनबे में ही सेंध लग गई है। बिहार के सत्तारूढ़ महागठबंधन में शामिल जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा हम अब बाहर का रास्ता लेते दिखाई दे रही है। मांझी के बेटे और नीतीश सरकार में मंत्री संतोष सुमन मांझी ने इस्तीफा दे दिया है। पटना में 23 जून को विपक्षी पार्टियों की बड़ी बैठक से पहले हुआ यह घटनाक्रम नीतीश कुमार के लिए झटका माना जा रहा है। आरोप लगाया जा रहा है कि यह सब BJP के इशारे पर हो रहा है। पिछले महीने ही जीतन राम मांझी दिल्ली आकर गृह मंत्री अमित शाह से मिले भी थे। हालाँकि संतोष सुमन का कहना है कि उनकी पार्टी महागठबंधन में बनी रहेगी। और आपको बताएँ कि बिहार में तीन बड़ी ताकत हैं, BJP, आरजेडी और जेडीयू। इनमें से दो पार्टियाँ जहाँ साथ हों वहाँ पलड़ा भारी हो जाता है। फिलहाल आरजेडी और जेडीयू साथ हैं, इन्हें कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों का भी साथ मिला हुआ है। इनके मुकाबले के लिए बिहार में BJP अपने आप को तैयार कर रही है और इसीलिए बिहार में एनडीए के विस्तार की कवायद कुछ समय से चल रही है। BJP के साथ वहाँ पर लोक जनशक्ति पार्टी का एक धड़ा है और चिराग पासवान वाले धड़े को भी BJP अपने साथ वहाँ पर लेना चाह रही है बिहार में। इसके साथ ही जीतन राम मांझी जो पहले भी BJP के साथ रह चुके हैं, एक बार फिर एनडीए का हिस्सा बन सकते हैं। उपेंद्र कुशवाहा और आरसीपी सिंह भी BJP के साथ आ गए हैं। इसी तरह वीआईपी पार्टी को भी BJP साथ लेने का प्रयास कर रही है। तो ये कुल मिलाकर के BJP की अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिश है बिहार में और शायद जीतन राम मांझी का जो आज का कदम है इसको इसी तौर पर देखा जा रहा है। बातचीत करने के लिए हमारे साथ संतोष कुमार सुमन मांझी, जिन्होंने कि आज इस्तीफा दिया है, आज के न्यूज मेकर है, हमारे साथ जुड़ गए हैं। संतोष जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका NDTV India पर। सबसे बड़ी बात तो यही कि शायद आपको रोकने का प्रयास नहीं किया जा रहा है, क्योंकि ये बात आ रही है कि आपका जो इस्तीफा है वो मंजूर किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये भी है कि जो बात कही जा रही है कि क्या ये दबाव देने के लिए इस्तीफा था?
जी धन्यवाद। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी कि दबाव देने के लिए इस्तीफा था। हम लोग ने पूरी कोशिश की कि हम महागठबंधन के साथ रहें, नीतीश जी के साथ रहें, लेकिन एक ऐसा विषय हम लोग के समक्ष में आया, वो विषय हम लोग के लिए कबूल नहीं था कि पार्टी को मर्ज करना है, इसलिए हम लोग बेहतर समझे कि हम लोग अलग हो जाएं और हमने बहुत ही सद्भाव से या बहुत ही विनम्र भाव से हम लोग माननीय नीतीश कुमार जी के साथ अलग हो गए कि हम लोग पार्टी का अस्तित्व को बनाए रखेंगे। हमारी पार्टी है और पार्टी से ही हमारी पहचान है, पद तो आते जाते रहते हैं।
लेकिन संतोष जी, आप तो मतलब आपके पिताजी जो हैं वो तो नीतीश कुमार जी के साथ पहले भी रहे हैं, तो उसके बाद अलग निकल कर ही उन्होंने पार्टी बनाई थी, तो ये दबाव क्यों दिया जा रहा था आपके ऊपर कि आप अपनी पार्टी का विलय जेडीयू में कर दें?
देखिए, हर पार्टी की अपनी रणनीति होती है और निश्चित तौर पर ऐसी घटनाक्रम हुई थी जिससे हमारी पार्टी का गठन हुआ। हम लोग सभी जनता दल यूनाइटेड में थे, नीतीश कुमार जी के साथ में थे। ऐसी घटनाक्रम बिहार में हुई जिससे एक पार्टी बनी और पार्टी बनने के बाद भी हम लोग का कहीं ना कहीं जुड़ाव नीतीश कुमार जी के साथ रहा और हम लोग उनको नेता मानते रहे और उनके जो कार्य है बिहार में उन पर हम लोग विश्वास किए, उन, उनका समर्थन देते रहे और हम लोग की यही मंशा थी अंतिम क्षण तक कि हम लोग उनके साथ रहें। लेकिन ऐसी परिस्थितियां आई और किस कारण से आई इसकी जानकारी हम लोग को नहीं है। और जो जनता दल यूनाइटेड की तरफ से एक प्रस्ताव आया, वो प्रस्ताव था कि आप पार्टी का विलय कर लें। हमने ने कहा कि हम आपके साथ हैं और अनकंडीशनल सपोर्ट हमारे नेता आदरणीय श्री जीतन राम मांझी जी बोले हैं कि हम नीतीश जी के साथ रहेंगे। लेकिन उसके बाद भी हमारे सामने प्रस्ताव आता रहा और हम सब बैठ करके डिसाइड किए। हम पार्टी के विभिन्न स्तर के नेताओं से बातचीत करने के बाद, हमारे माननीय विधायकों से बातचीत करने के बाद सबने हमने सोचा कि नहीं, हम पार्टी के अस्तित्व को ख़त्म नहीं करेंगे। पार्टी है तो सब लोग है। इतना बड़ा हमने जन समर्थन हासिल किया, लाखों लोग हमारे पार्टी की तरफ देख रहे हैं, हमारे कार्यकर्ता हमारे साथ जुड़े हैं, उनके साथ न्याय नहीं होगा, संघर्ष का रास्ता अपनाना चाहिए। और हम सब ने संघर्ष का रास्ता अपनाने के लिए स्वेच्छा से महागठबंधन की जो सरकार है, माननीय नीतीश कुमार जी की अगुवाई में सरकार चल रही थी, उससे हम स्वेच्छा से अलग हो गए।
लेकिन संतोष जी, कुछ महीने पहले मांझी साहब ने यह कहा था नीतीश कुमार जी की उपस्थिति में कि वो कसम खा रहे हैं कि नीतीश कुमार का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, तो फिर अब ऐसा क्या हो गया कि साथ छोड़ने की बात आ रही है?
जी, निश्चित निश्चित तौर पर हमारे नेता श्री जीतन राम मांझी जी ने कसम खाई थी और उस कसम पर हम तो आज भी कायम थे। हमने तो आखिरी प्रयास किया कि हम उनके साथ में रहें और पूरी कोशिश हम हमारी थी। और पूर्णिया के मंच में भरे भीड़ में माननीय नीतीश कुमार जी बोले कि आप कहीं नहीं जाइए, इसका मतलब कहीं ना कहीं अविश्वास था।
हम्म।
उनको ऐसा लग रहा था कि हमारी बातें किन्हीं से हो रही है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। और जब विश्वास ही नहीं रहता है और विश्वास नहीं रहने के कारण इस तरह की बातें आई कि आप हमारे साथ आ जाइए, तो हमारे साथ आ जाइए मतलब कि हमारे दल में अपना दल का विलय कर लीजिए, ये कहीं भी हम लोग के लिए स्वीकार नहीं था। और इसी कारण से हम लोग इस गठबंधन से नहीं, माने सरकार से हम लोग अलग हुए हैं।
लेकिन संतोष जी, जो आपने बात की कि विश्वास होना जरूरी है, तो अविश्वास कहीं ना कहीं पैदा हुआ। क्या इसका कारण यह भी था कि पिछले महीने मांझी साहब आए थे और यहाँ पर गृह मंत्री अमित शाह से मिले थे, उसके बाद से ये सुगबुगाहट शुरू हुई कि आप जो है BJP के साथ, एनडीए के साथ जा सकते हैं?
जी, निश्चित तौर पर वो भी एक कारण भी रहा है और वो कारण बहुत बड़ा कारण नहीं है। हम लोग तो समझते हैं कि हम लोग जिस कारणों से मिले थे वो कारण था कि स्वर्गीय दशरथ मांझी जी को भारत रत्न दिलाने के लिए गया के गहलौर से, जहां के वो रहने वाले थे, पैदल यात्रा निकाली गई थी और जो दिल्ली तक गई थी, दिल्ली तक जो डेलीगेशन था उसको हम लोग राष्ट्रपति महोदया से मिलाने के बाद प्रधानमंत्री जी से समय मांगे।
हम्म। जी।
प्रधानमंत्री जी के कार्यालय से गृह मंत्री जी के बोला गया और उनको वहाँ से समय फिक्स किया गया। हम लोग ने वहाँ डिमांड रखा कि श्री कृष्ण बाबू जो हमारे हैं और कर्पूरी ठाकुर जी हैं, दशरथ मांझी जी का हमारा पार्टी का एजेंडा है कि हम उनको भारत रत्न दिलाएं ताकि जो गरीब शोषित पिछड़े लोग हैं उनको एक सम्मान मिले। इसी सिलसिले में अमित शाह जी से मुलाकात हुई कि जो गृह मंत्री हैं, हम लोग को अमित शाह जी से नहीं मिलने गए थे, गृह मंत्री से मिलने गए थे। और उस मुलाकात के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी से भी हमारे पार्टी के नेता और हमारे जितने भी डेलीगेट्स थे वो मुलाकात हुई और मुलाकात में सारी बातें को स्पष्ट कर दिया गया।
जी,
फिर उसमें वाद विवाद या उसमें किसी तरह की बातों को सोचना हम समझते हैं कहीं से उचित नहीं था।
तो आपने कहा कि आप गृह मंत्री से मिले थे, आप अमित शाह से नहीं मिले थे, तो अब आप अमित शाह से मिलेंगे क्या?
देखिए, अभी ऐसी कोई योजना नहीं है हमारी और हम लोग अभी तक तय नहीं कर पाए हैं और हम लोग अभी बैठेंगे, बैठने के बाद हम पार्टी की स्थिति को देखेंगे और पार्टी का संगठन का विस्तार पर हम जोड़ देंगे। अभी हमारे पास समय है, 24 का जो चुनाव है अभी टाइम है और हम तो फोकस कर रहे हैं। हम लोग रैली प्रस्तावित किए हुए 26 नवंबर को पटना के गांधी मैदान में, हमारी तैयारी उसके लिए है और हम अपना संगठन का विस्तार करें, संगठन को कैसे धारदार बनाएं, गरीबों की आवाज़ बने, गरीबों की जो राजनीतिक भागीदारी है उसको सुनिश्चित कैसे ज़्यादा से ज़्यादा हो, इस पर हम लोग फोकस करें। इसी सिलसिले में अगर किन्हीं से गठबंधन होने की बात होती,
लेकिन संतोष जी, जो 23 तारीख को एक बड़ा जुटान हो रहा है पटना में, नीतीश कुमार जी उसकी अगुवाई कर रहे हैं, हम देख रहे थे कि पूरे देश भर में वो गए हैं, बड़े नेताओं से मिले हैं, सारे विपक्षी नेताओं को एकजुट एक मंच पर लाने का प्रयास कर रहे हैं, और ऐसे समय पर आपका उनका साथ छोड़ना, क्या ये एक तरह से उनके साथ अन्याय नहीं है आपका?
देखिए, हमने साथ नहीं छोड़ा है, आपको हम स्पष्ट कर देना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियां बनी है जो हम लोग ने इस्तीफा दिया है, मंत्रिपरिषद के सदस्य के रूप में हमने इस्तीफा दिया है। हम तो कभी नहीं चाहते थे कि हम नीतीश कुमार जी का साथ छोड़े, हम नीतीश कुमार जी के समर्थक रहे हैं, हमारे हमारे पार्टी के सभी लोग चाहते थे। लेकिन सवाल ये उठता है कि पार्टी के कॉस्ट पर तो हम नहीं ना रह सकते हैं। पार्टी को अगर विलय कर देना है, पार्टी को समाप्त कर देना है, तो निश्चित तौर पर हमारे लिए बहुत संकट का विषय था और इस संकट में
बिल्कुल, वो तो जी हाँ, हम्म। ये तो आप जवाब दे चुके हैं। अब आपको 24 की बात मैं कर लेता हूं, आपने 24 की बात की, आपको क्या लग रहा है कि देश में जो हालात बन रहे हैं 24 में आपके हिसाब से क्या होगा?
देखिए, अभी कोई भी भविष्यवाणी करना बहुत ही मुश्किल काम है। 24 में क्या बातें होंगी, अभी किस तरह से स्थितियां परिस्थितियां चेंज होगी, क्या डेवलपमेंट है, और उसके बाद आने वाला 2-3 महीने में सारी बातें होंगी। विपक्ष का जो प्रयास है कि सब लोग एकजुट हो जाएं, पहले अगर एकजुट होते हैं तभी जाकर के कोई लड़ाई लड़ पाएंगे, क्योंकि आज तो इनके पास कोई नेता ही नहीं है, किसके फेस पर ये चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
वहाँ एक नेता है जिसको सब सब लोग उनको मान रहा है और पूरे देश के लोग मान रहा है। अब यहाँ पर इनको एक अल्टरनेटिव पैदा करने के लिए एक प्रयास किया गया जो बिहार की धरती से होने जा रहा है। हम तो सबको शुभकामना देंगे कि भाई एक ऐसा विकल्प हो जो,
आप ये कह रहे हैं कि उन उधर एक नेता जिसको पूरा देश मान रहा है, यानी आप पीएम नरेंद्र मोदी की बात कर रहे हैं।
सही बात है।
तो जो BJP दावा करे कि फिर से वापसी होगी कि जी।
और इधर इधर एक प्रयास जारी है कि देखिए, दावा तो अभी हम कुछ करने की स्थिति में नहीं है क्योंकि हम भविष्यवक्ता नहीं है, लेकिन अभी की स्थिति में, आज की स्थिति में देखें तो BJP मजबूत दिखती है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका संतोष जी। आपके जवाब में ही मुझे लगता है कई सारी बातें जो भविष्य की है उनका इशारा मिल चुका है। आपका धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए, NDTV India पर विस्तार से समझाने के लिए कि आपकी आगे की रणनीति क्या होगी।
जी बहुत धन्यवाद, आपको भी बहुत।